नमस्कार welcome you all to StudyIQ. मैं हूं Prashant Dhawan. देखिए, आज के समय जो जंग है ये ग्राउंड पे तो लड़ी जाती है, मगर साथ ही साथ सोशल मीडिया भी एक फ्रंटियर बन चुका है वॉर का। रिसेंटली आपने देखा होगा ये ट्रेंड वायरल हो गया था दुनिया भर में, all eyes on Rafah. Now Israel पर ये जो ट्रेंड है थोड़ा सा प्रेशर डाल रहा था। Now Israel ने इसके रिस्पॉन्स में खुद का एक ट्रेंड शुरू कर दिया है, तुम्हारी आंखें कहाँ थी, where were your eyes on. ये ऑफ कोर्स यहाँ पर बात कर रहे हैं सात अक्टूबर की। नाउ सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ all eyes on Rafah ये ट्रेंड शुरू कैसे हुआ और किस तरीके से रिसेंटली इसको लेकर थोड़ी कंट्रोवर्सी आ गई थी। यहाँ पे आप देख पाओगे 28 मई को अचानक से बहुत सारे जो गाजा के फिलिस्तीन के जो पेजेस हैं, सोशल मीडिया पेजेस, उन्होंने ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जनरेटेड इमेज, ये असली इमेज नहीं है, I hope ये आप देख पा रहे हैं, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जनरेटेड इमेज ये सोशल मीडिया पर शेयर करनी स्टार्ट कर दी। इस पे लिखा क्या है, all eyes on Rafah. हम सब लोग देख रहे हैं कि रफा में क्या हो रहा है। रफा जैसे आप लोग जानते हैं गाजा पट्टी के साउथ का एक एरिया है और जब 7 अक्टूबर 2023 के अटैक के बाद Israel ने पूरे गाजा पर बॉम्बिंग करनी स्टार्ट कर दी तो एक अंडरस्टैंडिंग ये बनाई गई थी कि राफा होगा एक सेफ जोन। यहाँ पर जो लोग भागकर नॉर्दर्न गाजा से सेंट्रल गाजा से आ रहे हैं ये यहाँ पर टेंट्स में रहेंगे। मगर Israel ने राफा पे भी अटैक करना स्टार्ट कर दिया, even though International Court of Justice और वेरियस कंट्रीज ने Israel को कहा था कि प्लीज राफा पे बॉम्बिंग मत करना, कुछ अनहोनी ना हो जाए, सिविलियन पॉपुलेशन ना मारी जाए। और हुआ ही यही, Israel ने जब बॉम्बिंग करनी स्टार्ट करी रफा पर तो सिविलियन पॉपुलेशन अनफॉर्चुनेटली मारी गई और नेतन्याहू को पूरी दुनिया से माफी भी मांगनी पड़ी कि सॉरी हमसे गलती हो गई थी। और यहाँ पे आप देख पाओगे आर्टिकल, नेतन्याहू ने कहा था कि Israel की जो स्ट्राइक्स हुई है रफा पर, जहां पर 45 लोग मारे गए हैं, ये एक ट्रेजिक मिस्टेक थी बाय Israel और Israel अभी इन्वेस्टिगेशन कर रहा है इस पूरे केस की। नाउ इसके बाद हमने देखा कि बॉलीवुड में बहुत सारे जो सेलिब्रिटीज हैं उन्होंने all eyes on Rafah की जो ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जनरेटेड इमेज है ये शेयर करनी स्टार्ट कर दी। इधर आप देख पाओगे वरुण धवन और वेरियस और जो एक्ट्रेसेस हैं बॉलीवुड में, सबने यहाँ पर ये all eyes on Rafah ये पोस्ट करना स्टार्ट कर दिया। Now interesting बात यहाँ पर ये है कि इनमें से कई लोगों ने ये जो पोस्ट थी इंस्टाग्राम पे और सोशल मीडिया हैंडल्स पर ये डिलीट भी कर दी थी। और डिलीट क्यों करी गई? वेल, इसका रीज़न ये है कि बहुत ही जल्द ना लग रहा था कि ये एक जियोपॉलिटिक्स का पार्ट बन चुका है, क्योंकि अचानक से ईरान की सरकार कूद गई सबके बीच में। इधर आप देख पाओगे रोहित शर्मा, रोहित शर्मा जैसे आप जानते हैं इंडियन क्रिकेट टीम के कैप्टन हैं, इनकी पत्नी ने जो ये पोस्ट थी all eyes on Rafah वाली ये डिलीट कर दी। माधुरी दीक्षित ने ये पोस्ट डिलीट कर दी। और कुछ हद तक इसका रीजन हम देख सकते हैं, ईरान की जो सरकार है उन्होंने बहुत बड़े स्केल पर ये all eyes on Rafah ये हर जगह पोस्ट करना स्टार्ट कर दिया था। इससे देखिए ग्लोबली अब थोड़ी सी ये अंडरस्टैंडिंग हो गई कि शायद ये एक जियोपॉलिटिकल गेम का पार्ट है। यहाँ पे आप देख पाओगे ईरान एंड इंडिया की जो एम्बेसी है इन्होंने all eyes on Rafah का जो हैशटैग है ये डाल रखा है और नीचे लिखा है all eyes on Rafah.
और यहाँ पे आप देख पाओगे ईरानियन मीडिया का आर्टिकल है, ये लोग कह रहे हैं कि ईरानियंस ने कंप्लीटली ज्वाइन कर लिया है all eyes on Rafah campaign. Now ये कैंपेन क्या स्टार्ट ईरान ने किया था, स्टार्ट कैसे हुआ था पता नहीं, बट ईरान की सरकार आज के समय बिल्कुल फुल फ्रंट से इस कैंपेन को लीड कर रही है। और टोटल अगर हम देखें तो 24 घंटों में 29 मिलियन, 2 करोड़ 90 लाख शेयर्स हुए थे इस पोस्ट के ऑल ओवर द वर्ल्ड. तो करोड़ों लोगों ने ये पोस्ट देखी है और, और इससे ऑब्वियसली Israel पर प्रेशर बना कि rafha पे जो तुम कर रहे हो ये रोकना होगा, अकाउंटेबिलिटी पूरी दुनिया मांगेगी क्योंकि सारी दुनिया देख रही है कि rafha पर क्या हो रहा है। नाउ इसके रिस्पॉन्स में Israel की सरकार खुद का एक कैंपेन लॉन्च करती है, वेयर वर योर आइज, तुम्हारी आंखें थी अक्टूबर 7 को। ये सब जो पोस्ट थी अक्टूबर 7 को क्यों नहीं करी जब 1100 इजरायली नागरिकों को मार दिया गया था, वो सब सिविलियंस थे। और उसके अलावा आज भी बहुत सारे इजरायली लोग हैं जिन्हें एज हॉस्टेजेस हमास पकड़ के बैठा है। और इन्होंने ये फोटो भी करी है पब्लिश, ये पूरी फोटो मैं दिखा नहीं पाऊंगा आपको अनफॉर्चुनेटली क्योंकि इसमें एक आतंकवादी है, बच्चे के सामने खड़ा है, नीचे काफ़ी खून वगैरह है। बाकी कई जो और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं वहाँ पर ये फोटो रिमूव भी कर दी गई थी। बाद में Israel ने ये एक अलग से पोस्टर बनाया, यहाँ पे आप देख पाओगे ऊपर rafha जैसा एरिया आपको दिख जाएगा, ठीक है, टेम्परेरी घर बने हुए हैं, लोग हैं बहुत सारे, और नीचे यहाँ पे आप देख पाओगे सुरंगे हैं। Israel का यही कहना है कि मेन देखिए इनको अपने जो हॉस्टेजेस हैं उनकी पड़ी है। अगर हमास Israel के जो हॉस्टेजेस हैं जो नीचे यहाँ पे आप देख पाओगे सुरंगों में हैं, इनको छोड़ देता है तो इतना अग्रेशन करने की जरूरत भी नहीं है, ये Israel का यहाँ पर कहना है। और इधर आप देख पाओगे Israel इन इंडिया का जो ट्विटर हैंडल है, ये लोग कह रहे हैं knowing the full story is important before making any comments. मगर इंटरेस्टिंग बात यह है कि Israel का जो ये कैंपेन है इसको कोई सोशल मीडिया पर इतना ज़रा ट्रैक्शन नहीं मिल रहा। कोई हॉलीवुड का बड़ा सेलिब्रिटी, कोई बॉलीवुड का बड़ा सेलिब्रिटी इसको इतना प्रमोट नहीं कर रहा है, इसको इतना शेयर नहीं कर रहा। जबकि जो all eyes on rafah वाला ट्रेंड था 44 मिलियन टाइम्स इसको ओवरऑल शेयर किया गया था। पहले जो 24 घंटे थे उसमें twenty nine million times, 44 million times तो ये शेयर ही किया गया है। और इसके पीछे बहुत ही बड़ा मैं कहूँगा पुश था बॉलीवुड का, इंडियन एक्टर्स का। उनकी एक ह्यूमंगस फैन फॉलोइंग है, करोड़ों लोग उनको फॉलो करते हैं दुनिया भर में, तो वो लोग जब पोस्ट करेंगे तो ऑब्वियस ही बात है उसको एक ह्यूज पुश मिलेगा। और जो फिलिस्तीन के एम्बेसडर हैं टू इंडिया, वो काफ़ी थैंकफुल थे कि इंडिया में एक इतनी बड़ी वेव चली, प्रो palestine वेव। और इससे आप एक तरीके से कह सकते हैं ग्लोबली एक जो इमेज बनी है कि इंडिया एक काफ़ी प्रो Israel कंट्री है और, और हमारे यहाँ काफ़ी प्रो Israel बात होती है, ये चीज़ काफ़ी हद तक निगेट हो चुकी है क्योंकि पूरी दुनिया ने देखा है कि इंडियन सेलिब्रिटीज़ ने लीड किया है इस पूरे कैंपेन को। और फिलिस्तीन के जो एम्बेसडर हैं टू इंडिया, उन्होंने ये कहा है कि उम्मीद करते हैं कि जो ये स्लोगन है इससे जो जेनोसाइड चल रहा है गाजा में ये भी फाइनली रुक जाए। और इस पूरे इंसिडेंट से एक बात हम ये सीख सकते हैं कि सोशल मीडिया में कितनी पावर है, जो पहला स्टेप लेता है, जो इनिशिएटिव लेता है, वो कितना बड़ा अपर ग्राउंड गेन कर लेता है।
Israel ठीक है अपना यहाँ पे कैंपेन लॉन्च कर रहा है, बट लगता नहीं है कि इस कैंपेन के अगेंस्ट इनका कैंपेन लंबे समय तक खड़ा रह पाएगा। खैर अभी इस टॉपिक से रिलेटेड बहुत डेवलपमेंट्स आएंगी, कुछ और मेजर न्यूज़ आती है तो मैं बाद में आपके लिए अपडेट्स ले आऊँगा। फाइनली आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा कि वर्ल्ड हंगर डे ये कब ऑब्जर्व किया जाता है। हिंट मैं ये दे सकता हूँ कि रिसेंटली ही वर्ल्ड हंगर डे आया था। बताइए यहाँ पर सही आंसर क्या है, फर्स्ट में, ट्वेंटी एट्थ में, फिफ्थ में या फिर फिफ्टींथ में। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाए कि सही उत्तर क्या है। बहुत न्यूज़ में था world hunger day, Gaza perspective से भी काफ़ी न्यूज़ में था, तो लिखेगा यहाँ पर सही answer in the comment section below. और आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, StudyIQ की सेल हो चुकी है एक्टिव। कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेगा ये लिंक। आप वेरियस StudyIQ के एग्जाम्स कर सकते हैं purchase at a huge thirty percent discount. सिर्फ तीन दिन की ये सेल है, इकतीस मई को ये सेल खत्म हो जाएगी। तो कमेंट सेक्शन में जाइए। फॉर एग्जाम्पल आप अगर यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो यूपीएससी के यहाँ पर बैच सेवन पे आप कर सकते हैं क्लिक। ये है लॉन्ग टर्म बैच, छत्तीस महीने की होगी यहाँ पर वैलिडिटी। अगर आप एक कॉलेज स्टूडेंट हैं या फिर आपके पास टाइम है, आपके पास बस एक विजन है कि मुझे दो तीन साल में एक प्रॉपर अटेम्प्ट देना है यूपीएससी का, I want to prepare and then attempt the exam, तो ये कोर्स आप कर सकते हैं परचेज। बट जो यहाँ पर प्राइस लिखा है, obviously never pay this price. Simply यहाँ पर कोड यूज करिए PD10 और प्राइसेस बहुत ज़्यादा गिर जाएंगे। You will be able to save a lot of money. Monthly thousand rupees से भी कम पे करके आप यूपीएससी एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं घर बैठे। यहाँ पे आपका प्रीलिम्स, मेंस एंड इंटरव्यू तीनों कवर होगा। साथ ही साथ आपको फिजिकल बुक्स भी मिलेंगी delivered to your home. So use the code PD10 and save money. इसी नोट के साथ ये है वीडियो का। Thank you for listening and as always may the gods watch over you.